मैं Dr Jyoti Dungdung बीए राजनीति विज्ञान विभाग के सेमेस्टर थ्री में कोर पेपर सेवन के दूसरे अध्याय में प्लेटो का साम्यवाद का सिद्धांत के अगले भाग को लेकर पुनः उपस्थित हूँ। तो पहले ऑडियो में आपने सुना कि प्लेटो ने संरक्षक वर्ग या अभिभावक वर्ग को निजी संपत्ति और परिवार से वंचित रखता है ताकि वे अपने कर्तव्यों का पालन अच्छी तरह से कर सकें। और संपत्ति का साम्यवाद सिद्धांत के बारे में भी सुना। तो इस ऑडियो में परिवार का साम्यवाद या महिलाओं का साम्यवाद या पत्नियों का साम्यवाद का सिद्धांत के बारे में आप सब सुनेंगे। कम्युनिज्म ऑफ वाइफ्स। तो प्लेटो संरक्षक या अभिभावक वर्ग के लिए व्यक्तिगत या निजी संपत्ति का निषेध करने के साथ साथ उन्हें निजी परिवार से भी वंचित रखता है। प्लेटो का विचार है कि संरक्षक वर्ग कुशलतापूर्वक अपने कर्तव्यों का पालन कर सके, इसके लिए उन्हें संपत्ति के मोह के साथ साथ परिवार और स्त्रियों के मोह से भी मुक्त किया जाना चाहिए, क्योंकि परिवार का मोह कई बार संपत्ति के मोह से अधिक शक्तिशाली होता है और इस मोह में अंधा होकर मनुष्य अनेक प्रकार के अनुचित और अनैतिक कार्य करने के लिए भी प्रेरित हो सकता है। तो प्लेटो का मानना है कि संरक्षक वर्ग या अभिभावक वर्ग अपने कर्तव्यों को अच्छी तरह से पालन कर सके, इसलिए संपत्ति के मोह के साथ साथ परिवार या स्त्रियों के मोह से भी उन्हें मुक्त रखना चाहता है। प्लेटो का मानना है कि संपत्ति के मोह से भी अधिक शक्तिशाली परिवार का मोह होता है, क्योंकि व्यक्ति परिवार के प्यार में या मोह में अंधा होकर उनके लिए या उनके लिए साधन जुटाने में अनुचित या अनैतिक किसी भी तरह का कार्य कर सकता है। तो इसलिए प्लेटो अपने शासकों को इस खतरे या जंजाल से बचाने के लिए व्यक्तिगत परिवार प्रथा का उन्मूलन करना ही चाहता है, उन्मूलन करना ही उचित समझा। मतलब ना ही परिवार रहे और ना ही उन्हें इन खतरे या जंजाल से में फंसना हुआ, फंसना पड़ेगा। इसलिए परिवार, व्यक्तिगत परिवार प्रथा का उन्मूलन करना ही प्लेटो उचित समझा, समझता है। प्लेटो विश्व के उन महानतम दार्शनिकों में से है जिन्होंने राजनीतिक जीवन में महिलाओं को समुचित स्थान देने पर गंभीरता से विचार किया और उसने साम्यवाद के रूप में ऐसी योजना प्रस्तुत की जिन्होंने महिलाओं में महिलाओं को शासन संचालन करने के लिए उचित माना और उसने निर्भीकता से यह घोषणा किया कि महिलाओं में शासन संचालन करने की उतनी ही क्षमता होती है जितनी पुरुष वर्ग में। प्लेटो के समय यूनान में महिलाओं की स्थिति बहुत ही बुरी थी। उन्हें घर की चार दीवारियों के अंदर बंद रखा जाता था। उनका कार्य क्षेत्र केवल परिवार की देखभाल करना और संतान उत्पन्न करना था। महिलाओं की इस दुर्दशा के लिए विवाह से उत्पन्न व्यक्तिगत परिवार प्रणाली को प्लेटो उत्तरदायी मानता था। मतलब उनका मानना है कि महिलाओं की जो दुर्दशा थी, जो घर के अंदर बंद रहती थी, वह विवाह से उत्पन्न व्यक्तिगत परिवार होने के कारण उनकी यह दशा होती है। तो प्लेटो कहता है कि विवाह ही, स्थायी विवाह ही नहीं रहे तो व्यक्तिगत परिवार भी नहीं रहेगा। तो व्यक्तिगत परिवार रखने से वे शासक वर्ग को मना करते हैं। इसलिए उसने महिलाओं की दशा सुधारने के लिए और पुरुषों के समकक्ष लाने के लिए, या यूँ कहें कि महिलाओं को घर की चार दीवारियों के घुटनमय जीवन से बाहर निकालकर राजनीतिक एवं सामाजिक जीवन जी सके, इसलिए उन्होंने परिवार प्रथा का उन्मूलन करना आवश्यक माना। प्लेटो महिलाओं को इस संकुचित क्षेत्र से मुक्त रखना चाहता था। वह स्त्री पुरुष में किसी प्रकार का भेद नहीं मानता था और वह मानता था कि महिलाएं भी वे कार्य कर सकती है जो पुरुष वर्ग करते हैं। महिलाओं की मुक्ति के पीछे उनका एक उद्देश्य यह भी था कि उनसे श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति हो। इस उद्देश्य से प्लेटो संरक्षक वर्ग के लिए अस्थायी विवाह का समर्थन करता है। अस्थायी विवाह का मतलब कि किसी एक व्यक्ति से विवाह संबंध बना के वह एक निजी परिवार नहीं बसाए। ये तो प्लेटो ने अपने परिवार या पत्नियों का साम्यवाद सिद्धांत के बारे बताते हुए कहते हैं कि संरक्षक वर्ग स्त्री या पुरुष में कोई भी अपना निजी मकान या परिवार नहीं बनाएगा। संरक्षक वर्ग में जो स्त्री या पुरुष होंगे वे कोई भी अपना निजी मकान या परिवार नहीं बनाएंगे। महिलाएं सबकी समान रूप से पत्नियां होंगी। कहने का मतलब है कि कोई भी स्त्री या पुरुष किसी एक व्यक्ति से विवाह नहीं करेंगे, वह सामूहिक रूप से सभी के साथ में विवाह करेंगे। एक पत्नी, एक महिला एक ही पुरुष की पत्नी नहीं रहेंगी।
और उनकी संतानें भी समान रूप से सबकी होंगी और ना तो माता-पिता अपनी संतान को जान सकेंगे और ना ही संतान अपने माता-पिता को। और नवजात शिशु का पालन पोषण राज्य द्वारा किया जाएगा। मतलब उन्होंने सामूहिक विवाह प्रणाली की व्यवस्था करता है या अस्थायी विवाह की, जिसमें सामूहिक रूप से संरक्षक वर्ग जो सभी महिलाएं सबकी समान रूप से पत्नियां होंगी और उनसे जो संतान उत्पन्न होंगे वह किसी एक की नहीं बल्कि सबके संतान होंगे वह। और इस तरह से माता-पिता अपनी संतान को नहीं जान सकेंगे वह मेरे संतान है, और ना ही संतान अपने माता-पिता को जान सकेंगे कि वही एक व्यक्ति है जो मेरा माता-पिता है। इस तरह से प्लेटो परिवार जैसी व्यक्ति की मूलभूत संस्था का उन्मूलन एवं उसे नष्ट करने का सुझाव देकर उसके स्थान पर एक राज्य परिवार की स्थापना करने की योजना प्रस्तुत करता है। और प्लेटो ने अपने परिवार संबंधी साम्यवाद की जो योजना प्रस्तुत की है, उस योजना के पक्ष में उन्हें निम्न बातें कही हैं। इसमें पहला है, संरक्षक वर्ग को पारिवारिक मोह से मुक्त रखना। इसमें कहा गया है कि प्लेटो की मान्यता थी कि परिवार एवं व्यक्तिगत संपत्ति एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। परिवार वह संस्था है जो व्यक्ति को संपत्ति अर्जन के लिए बाध्य करती है और अपनी पत्नी, बच्चों और अन्य प्रियजनों के लिए संपत्ति जुटाने के लिए हमेशा तत्पर रहता है और उस इस कार्य में उन्हें आनंद भी प्राप्त होता है और वह उसे नैतिक कार्य भी लगने लगता है। अपने परिवार के लिए अधिक से अधिक संपत्ति जुटाने में लगे रहता है। इस तरह राज के संरक्षक वर्ग अपने परिवार के हितों में ही व्यस्त रह जाता है, जो राज के लिए घातक हो सकता है क्योंकि वे अपने कर्तव्यों से विमुक्त हो जाते हैं। और दूसरा जो है, राज में एकता स्थापित बनी रहे। प्लेटो राज में एक, एकता स्थापित करने के लिए भी व्यक्तिगत परिवार व्यक्तिगत परिवार के की प्रथा को उन्मूलन करना चाहता है या समाप्त करना चाहता है। और तीसरा जो है, महिलाओं की मुक्ति तथा समान अधिकार।
उन दिनों एथेंस में महिलाओं की स्थिति बहुत गिरी हुई थी। वे घर की चार दीवारियों में बंद रहती थी और प्लेटो को योग्य स्त्रियों को घर की चार दीवारियों से बाहर निकालकर उनकी प्रतिभा और शक्ति का प्रयोग राज के हित को बढ़ाने के लिए करना चाहता था। इस तरह प्लेटो महिलाओं को, महिलाओं की मुक्ति और उन्हें समान अधिकार दिलाना चाहता था। और चौथा जो है, श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति या उत्तम संतान प्राप्ति के लिए। प्लेटो इस बात की भी व्यवस्था करता है कि संरक्षक वर्ग के स्त्री पुरुषों में श्रेष्ठ आधार पर यौन संबंधों का विकास हो, जिससे कि उनकी संतान का राज्य के हित में उपयोग हो सके। उनसे जो संतान उत्पन्न होंगे, वे राज्य हित में या राज्य की सेवा कर सके। इसलिए प्लेटो संरक्षक वर्ग के स्त्री पुरुषों के लिए सही समय में यौन संबंध का विकास करना चाहता है। प्लेटो चाहता था कि संरक्षक वर्ग श्रेष्ठ संतान पैदा करे और संरक्षक वर्ग की जनसंख्या भी स्थायी बनी रहे। इसलिए वह शासक वर्ग के लिए व्यक्तिगत परिवार की स्थापना नहीं करना चाहता है। उसकी योजना यह है कि शासक वर्ग के स्त्री पुरुषों के वैवाहिक संबंध सामूहिक आधार पर हो और शासक वर्ग के अच्छे से अच्छे स्त्री पुरुष को उचित समय में ही उन्हें मिलने दिया जाए, जिससे कि वे सर्वश्रेष्ठ संतान राज्य को दे सके। उनकी यह योजना थी कि विवाह संबंधों को नियंत्रित रखा जाए, स्त्री एवं पुरुषों को, पुरुषों की प्रजनन की श्रेष्ठ आयु का निश्चय किया जाए। इस तरह से प्लेटो स्त्री एवं पुरुषों के लिए जो व्यवस्था करता है वह है स्त्रियां 20 वर्ष की अवस्था से लेके 40 वर्ष की अवस्था तक राष्ट्र के लिए संतान उत्पन्न करेंगी और पुरुष 25 वर्ष की अवस्था से लेकर 55 वर्ष की अवस्था तक राष्ट्र के लिए संतान उत्पन्न करेंगे। इस तरह से इसके पहले या बाद की उम्र में पैदा हुए बच्चों को नष्ट कर दिया जाना चाहिए और वह आबादी का नियंत्रण रखना चाहता, आबादी पर नियंत्रण रखना चाहता है और केवल उतने ही बच्चे पैदा करने के पक्ष में है जितने बच्चों की आवश्यकता राज्य को है। इस तरह प्लेटो संरक्षक वर्ग के लिए संतान उत्पन्न करने की सही समय सीमा निर्धारित करता है ताकि वे बच्चे स्वस्थ रहकर राष्ट्र की सेवा कर सके। और पांचवा जो उनकी युक्ति है वह है विवाह संस्था में सुधार। तो प्लेटो स्थायी विवाह या निजी विवाह के पक्ष में नहीं थे, वे अस्थायी विवाह का समर्थन करते थे या सामूहिक आधार पर शासकों के लिए विवाह का प्रबंध करना चाहते थे। मतलब प्लेटो का कहना है कि व्यक्तिगत विवाह, व्यक्तिगत परिवार रहने से वे अपने कर्तव्यों से विमुक्त हो जाएंगे, इसलिए शासकों को सभी शासक वर्ग की महिलाओं के साथ में संबंध बनाना चाहिए या सामूहिक विवाह। कोई एक एक व्यक्ति या एक महिला उनकी पत्नी ना हो, बल्कि सामूहिक रूप से सभी उनकी पत्नियां होंगी और इस तरह उनसे जो संतान उत्पन्न होंगे, सही समय में जो उन्होंने उन्होंने निर्धारित की है जो समय सीमा, उसी समय में ही उनसे संतान उत्पन्न उन्हें करना है और वे जो संतान उत्पन्न होंगे वे राज्य हित में कार्य करेंगे। इस तरह से पत्नियों का साम्यवाद सिद्धांत प्लेटो ने निर्धारित की है। प्लेटो यह समझता था कि इस व्यवस्था से न केवल उत्तम संतान उत्पन्न होगी, किंतु सारा राज एक विशाल कुटुंब का रूप धारण कर लेगा। इससे राज्य में एकता बढ़ेगी और इससे निर्बल बनाने वाले झगड़े समाप्त हो जाएंगे, विद्रोह की भावना मिट जाएगी और शांति का अखंड साम्राज्यवाद होगा। अब आगे सुनते हैं अरस्तु द्वारा परिवार या पत्नियों के साम्यवाद की आलोचना। प्लेटो के शिष्य अरस्तु ने इस योजना की प्रबल आलोचना संपत्ति के सामूहिक स्वामित्व की भांति ही की है। तो पहला आलोचना है, इससे राज न तो कभी विशाल कुटुंब का रूप धारण कर सकता है और न परिवार की एकता और सुदृढ़ता पाई जा सकती है। जब एक बच्चे के एक नहीं किंतु सौ माता पिता होंगे और उनके भी सौ बच्चे होंगे तो इसमें प्रेम संबंध की घनिष्ठता नहीं हो सकती जो एक छोटे परिवार के माता पिता तथा संतान में होती है। इस तरह अरस्तु ने प्लेटो के परिवार साम्यवाद की आलोचना की है कि जब ऐसे परिवार में एकता और सुदृढ़ता कभी नहीं हो सकती है, क्योंकि एक बच्चे के बहुत सारे माता पिता होंगे और उस बच्चे के भी बहुत सारे संतान होंगे, तो ऐसी स्थिति में परिवार में प्रेम और एकता नहीं बनी रह सकती है। और दूसरी जो आलोचना की गई है वह यह है कि इस व्यवस्था से समाज में शांति के स्थान पर महिलाओं को लेकर हमेशा झगड़े होते रहेंगे और झगड़े बहुत अधिक बढ़ जाएंगे।
तीसरी जो आलोचना है वह है, जो वस्तु सबकी होती है उसकी परवाह सबसे कम होती है। जब बच्चे सबके समझे जाएंगे तो उनका लालन पालन वैसा प्रेम, ममता और सावधानी से नहीं हो सकता जैसा वर्तमान परिवार व्यवस्था में होता है। इस तरह अरस्तु का कहना है, आलो, आलोचना की गई है कि जो वस्तु सबकी होती है उसकी परवाह सबसे कम होती है। जब बच्चे सबके ही समझे जाएंगे तो उसका उस तरह से प्रेम और ममता से उनका पालन पोषण नहीं होगा और जो वर्तमान परिवार व्यवस्था में देखी जाती है। और नेक्स्ट जो आलोचना की गई है, चौथी आलोचना, उत्तम संतान प्राप्त या उत्पन्न करने के लिए इस व्यवस्था को प्लेटो ने पशु जगत के उदाहरणों से पुष्ट करने का प्रयत्न किया है। मतलब पशु जगत की तुलना की गई है इससे। जो पशुओं में जो नियम, पशुओं के जो नियम होते हैं वह मानव समाज पर लागू नहीं हो सकता है। नेक्स्ट पांचवी जो आलोचना की गई है वह है राज्य द्वारा श्रेष्ठ महिला पुरुषों के संबंध की जो योजना बनाई गई है वह सर्वथा अव्यवहारिक है। छठवीं आलोचना है प्लेटो परिवार को केवल स्वार्थपरता एवं झगड़ों का मूल कारण समझता है, किंतु इससे समाज को होने वाले लाभों की ओर बिल्कुल ध्यान नहीं देता है। लेकिन परिवार व्यक्तियों की सेवा, सहयोग, प्रेम, स्वार्थ स्वार्थ त्याग, संयम, सदाचार और परोपकार का पाठ पढ़ाता है, जो प्लेटो परिवार को केवल व्यक्तिगत स्वार्थ या झगड़ों का मूल कारण मानता है, लेकिन ऐसी नहीं है। परिवार से व्यक्तियों व्यक्तियों में सेवा, सहयोग, प्रेम, परोपकार, सदा सदाचार जैसे चीज़ें सीखने को मिलती हैं। नेक्स्ट जो आलोचना की गई है, सातवीं आलोचना, वह है प्लेटो शासकों को पारिवारिक जीवन से प्राप्त होने वाले आनंद और लाभ से वंचित कर देता है। तो परिवार उनके पास नहीं रहेंगे तो वे शासक वर्ग परिवार से प्राप्त होने वाली आनंद और लाभ से वंचित रहेंगे। आठवीं जो आलोचना की गई है वह है प्लेटो परिवार विहीन राज की कल्पना करता है, मतलब परिवार ही ना रहे, जो संभव नहीं है। परिवार तो राज की बुनियाद है बुनियाद है, जिसकी वकालत अरस्तु करता है। इस तरह से इन आलोचनाओं से यह स्पष्ट होता है कि प्लेटो ने उच्च आदर्शों से प्रेरित होकर समाज और व्यक्ति को सद्गुणी और आदर्श बनाने के लिए साम्यवाद की कल्पना की, लेकिन अपने आदर्शों की उड़ान में वह मानव स्वभाव की उन स्वाभाविक वास्तविकताओं को भूल गया जो उसे प्रकृति से प्राप्त हुई है। इसलिए सेवाइन ने इस संबंध में कहा है कि प्लेटो अपने चिंतन को बहुत दूर तक खींच ले जाता है। इससे भावनाओं के क्षेत्र में क्या कठिनाइयाँ आती है वह उसकी ओर कोई ध्यान नहीं देता है। प्लेटो को राज की एकता का लक्ष्य प्राप्त करना है। संपत्ति और परिवार उनके लक्ष्य के मार्ग में बाधा उत्पन्न करते हैं, इसलिए उन्हें मार्ग से ही हटाना आवश्यक मानता है। इस भावना से प्रेरित होकर प्लेटो ने मानव स्वभाव की वास्तविक आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर एक ऐसी साम्यवादी व्यवस्था का प्रतिपादन किया जो अव्यवहारिक दृष्टि से, जो व्यवहारिक दृष्टि से ना हो उपयोगी है और ना उचित है। इसलिए इसको कार्यान्वित करने से समाज की विभिन्न समस्याओं के समाधान के बजाय उनका और भी विस्तार हो जाएगा।